नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। मीडिया के गलियारे में विकास के मॉडल के नाम पर gujarat मॉडल की बात होती है, लेकिन प्रशासनिक गलियारों में, बुद्धिजीवी गलियारों में केरल मॉडल की बात होती है, इस पर कोई चर्चा नहीं होती है। वो भी बहुत अच्छी है। तो उस पर बात करने के लिए, केरल की राजनीति पर बात करने के लिए, वो किस तरह से आगे बढ़ रही है, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रमुख संपादक प्रबीर पुरकायस्थ। तो सर, आपको क्या लग रहा है कि इस समय की चुनावी स्थिति में केरल में किस तरह का चुनावी समीकरण बन रहा है?
केरल का इस वक्त चुनावी समीकरण जो आप कह रहे हैं वो LDF और UDF के बीच में तो क्या कह सकते रेस है। तो वो तो साफ है, यही दो पक्ष हर बार चुनाव में एक दूसरे के सामना करते हैं। और इस वक्त BJP की वहाँ पर पहुँच केरल में अभी भी बहुत कम है। एक सीट में उसका कुछ इन्फ्लुएंस रहता है त्रिवेंद्रम में, और देखना पड़ेगा एक दो जगहों से आए कितना वोट उनको मिल सकता है। तो प्रमुख चैलेंज LDF UDF के बीच में है। इस हिसाब से उत्तरी भारत से तस्वीर कुछ भिन्न है, जहां पर मेन चुनावी जो चैलेंज है वो BJP वर्सेस अदर पार्टीज के रूप में निकल के आ रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म तो LDF और UDF के बीच ये चुनावी समीकरण है, उसमें कांग्रेस ने आकर के जो छौंका लगाया है Wayanad में आकर के, तो ये चीजें किस तरह से प्रभावित करेंगे?
Wayanad के बाद बात जो है थोड़ा एक मिनट बाद जाते हैं।
हाँ।
केरल में चुनाव हमेशा बहुत क्लोज रहे हैं।
हम्म हम्म।
जो वोट की बंटवारा जो है काफ़ी क्लोज रहता है हर चुनाव में। एक पक्ष जीतता है या दूसरा पक्ष हारता है, दोनों के बीच में डिफरेंस इतना बहुत बड़ा नहीं होता है। तो इस हिसाब से Kerala is has always been a close election.
हम्म
पिछले बार अगर आप देखें तो इस 2014 की अगर आप देखें तो UDF को पार्लियामेंट में 12 सीट मिले थे, LDF को 8 सीट मिले थे।
हम्म हम्म हम्म
दो साल बाद असेंबली में बिल्कुल चित्र भिन्न हो जाता है।
हम्म, हाँ।
असेंबली के अगर मैपिंग करें पार्लियामेंट में तो वो आप देखेंगे कि LDF को 15 सीट मिलता और UDF को 5 सीट मिलता असेंबली के इलेक्शन के आधार पे।
हम्म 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 हम्म
ये भी एक चीज रहा है केरल में कि असेंबली और पार्लियामेंट में LDF UDF के पलड़ा थोड़ा भिन्न हो जाता है और UDF का पलड़ा पार्लियामेंट इलेक्शन में थोड़ा सा भारी रहता है LDF के बनस्पत, इसीलिए भी कि लोग सोचते हैं कि केंद्र की चुनाव राजनीति में कि कांग्रेस की भूमिका ज़्यादा होगी, तो इसीलिए LEFT को अगर वो वोट भी देते हैं असेंबली में, अक्सर पार्लियामेंट में इतना वोट नहीं देते।
हम्म हम्म
ये ऐसा नहीं है कि LDF कभी केरल में स्वीप नहीं किया पार्लियामेंट में, वो भी हुआ है।
हम्म।
पर एक बात ये, ये भी लोगों की दिमाग में रहता है कि किस पार्टी को किस चुनाव में वोट दे, वो भी उनका अलग-अलग चयन होता हो सकता है या होता है।
हम्म हम्म।
तो इस वक्त अभी तो केरल की राजनीति को देखते हुए लगता है कि Pinarayi Vijayan का जो एग्जीक्यूटिव कैपेबिलिटीज़ है, सर, सरकार चलाने की जो उनकी एफिशिएंसी रही है, उसको देखते हुए केरल में एक प्रभाव LEFT के तरफ इस वक्त पड़ सकता था और पड़ता भी अगर Sabarimala की बातें नहीं आती, क्योंकि वहाँ पर फ्लड्स बड़े पैमाने पे हुए थे, तो प्रशासनिक क्षमता जो है LDF सरकार ने बहुत अच्छी तरह दिखाया।
हम्म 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 हम्म
तो इसलिए एक तरफ से लग रहा था कि LDF शायद भारी बहुमत से पार्लियामेंट इलेक्शन जीतेगा, पर Sabarimala के बाद कुछ दरार इसमें हो सकता है पड़े, तो उसको पता चलेगा इलेक्शन के बाद।
हम्म।
अभी तो हम ऐसे ही बात कर रहे हैं।
हाँ, तो वही मैंने जो क्वेश्चन पूछा था कि RAHUL GANDHI के आने की वजह से Wayanad के क्षेत्र में इन पूरे समीकरणों पे कुछ प्रभाव पड़ता हुआ दिखता है?
देखिए, कांग्रेस का अंदरूनी जो दरार था, आपस में जो झगड़ा है चेन्नीतला और ओमन चंडी को लेके, तो RAHUL GANDHI आने से उनको लग रहा था कि ये झगड़ा थोड़ा कम हो जाएगा और पार्टी एक तरफ से यूनाइट हो जाएगी Wayanad, क्योंकि RAHUL GANDHI लड़ रहे हैं। कितना होगा नहीं होगा देखने की बात बात है। और क्या Wayanad का खास प्रभाव केरल पे पड़ेगा, लग नहीं रहा ऐसा पड़ रहा है।
हम्म।
तो उस हिसाब से RAHUL GANDHI का वहाँ आना, Wayanad सीट के अलावा कुछ पड़ेगा नहीं पड़ेगा वो देखना पड़ेगा, मुझे तो नहीं लगता है इसमें। Sabarimala का असर ज़रूर कांग्रेस पर भी पड़ेगा, क्योंकि BJP एक बहुत बड़ा चैलेंज केरल में नहीं है।
हम्म।
Sabarimala कांग्रेस ने भी BJP को समर्थन किया था, हालांकि कैंपेन मूलतः बीजे की BJP की थी, पर कांग्रेस भी उसमें शामिल हो गई, पार्टी के रूप में उसमें शामिल था।
हम्म।
इसीलिए Sabarimala में अगर कुछ खास तौर से अपर कास्ट एक सेक्शन है, कंजर्वेटिव सेक्शंस है, जिन्होंने Sabarimala को समझा कि हमारे विचारों पे एक आघात है, तो कुछ हद तक उनका वोट शिफ्ट हो सकता है।
हम्म
और इसके साथ साथ ये भी है क्योंकि नारायण गुरु गुरु इनकी रिफॉर्म्स की केरल के एक बहुत लंबा इतिहास रहा है, टेम्पल एंट्री मूवमेंट केरल में बहुत
हम्म हम्म हम्म
तगड़ा मूवमेंट हुआ था ट्वेंटीज़ थर्टीज़ में तो इसको देखते हुए उसका असर दूसरी तरफ भी पड़ सकता है। पर ज़रूर ये है कि क्योंकि बहुत क्लोज इलेक्शंस होते हैं, थोड़ा सा इधर उधर शिफ्ट में सीट्स पे क्या असर पड़ेगा बताना केरल के लिए मुश्किल है।
हम्म हम्म।
अभी तो लग रहा है कि केरल में LEFT का पलड़ा भारी है, कांग्रेस पीछे है, पर इन इस तरह की क्लोज इलेक्शन में कॉल करना मुश्किल हो जाता है। आज चुनाव केरल में हो रहा है, देखते हैं जब ईवीएम्स खोलेंगे तब इसका आ, क्या निकल के आता है तभी पता चलेगा।
हम्म। 2016 से लेकर 19 तीन साल हो गए, राज्य सरकार ने काम भी किया होगा वहाँ पे और उसकी एक प्रतिक्रिया भी बनी होगी जनता के बीच। फिर से बाढ़ का जो मसला आया, कहा भी हो जा रहा है कि बाढ़ के लिए जो क्षतिपूर्ति देनी थी जनता को बहुत अधिक पहुँच गई है। इन सारे मसलों को देखते हुए देखे और फिर Sabarimala का मसला, फिर वहाँ पे चर्च को लेकर भी विवाद होता है कि मतलब इस, क्या ईसाई समुदाय भी अच्छी खासी स्थिति मतलब अच्छे पॉपुलेशन में वहाँ पर, तो इन सारी चीज़ों को लेकर आपको लगता है कि जो समीकरण बनने वाला है वो क्या LDF की तरफ आता हुआ?
देखिए, इस हिसाब से जो सब समीकरण है वो LDF UDF दोनों के तरफ से एक सेकुलर वोट तो जाता है, क्योंकि ये एक ऐसा स्टेट है क्रिश्चियंस और मुस्लिम समुदाय का अगर वोट मिलाए तो 50 प्रतिशत लगभग जो है माइनॉरिटीज़ वहाँ पर केरल में है।
हम्म।
तो इसीलिए कॉम्युनल सेंटिमेंट अगर पोलराइज भी करता है उस तरह से नहीं कर पाता जो दूसरे जगह पे करता है जहाँ पर हिंदू जनसंख्या ज़्यादा है, नॉर्थ ईस्ट को छोड़ के इस तरह से, और माइनॉरिटीज़ इस नंबर पे नहीं है कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट को छोड़ के। तो इसीलिए देखना पड़ेगा कि ध्रुवीकरण अगर कॉम्युनल होता है तो कितना फ़ायदा किसको होता है वो अलग बात है, बट केरल में कॉम्युनल पोलराइजेशन इस तरह से हुआ नहीं है और इसीलिए ये इलेक्शन मेरे ख्याल से मुद्दों पे लड़ा जाएगा, न कि कॉम्युनल पोलराइजेशन से, जो कि नॉर्थ का ख़ास तौर से फिनोमिना इस वक्त देखने को मिल रहा है।
हम्म हम्म। एक बहुत बड़ा सवाल होता है कि जिस तरह से उत्तर भारत से लेकर के मध्य भारत में BJP ने अपना एक राज जमाने की कोशिश की, लेकिन केरल में वामपंथी बच गए, वामपंथी दल बच गए और उन्हें बहुत अच्छा भी किया। आखिरकार ये ऐसा क्यों? क्या आपको लगता है कि वो जो कहा जाता है एक जागरूक जो समाज होता है वो थोड़ा सोच समझ के निर्णय लेता है?
देखिए, हमें किसी भी समाज के ऊपर कटाक्ष नहीं करना चाहिए, तो जागरूक नंगा जागरूक नहीं है ये सवाल नहीं है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
सवाल है कि कॉम्युनल पोलराइजेशन नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा सफल इसीलिए भी हुआ है कि यहाँ पर पार्टीशन का असर था, पुराना असर था।
हम्म।
साउथ में पार्टीशन का उस तरह से असर नहीं था। साउथ में ये भी था कि इंडिया का पार्ट हम रहें, द्रविड़ अलग एक देश बनाए, ये सब भी मूवमेंट्स रहे हैं। वहाँ पर एंटी कास्ट मूवमेंट्स रहे हैं, सिर्फ केरल में नहीं तमिलनाडु में भी रहे हैं। तो ये सब देखते हुए इस तरह का राजनीति जो नॉर्थ में ख़ास तौर से जो कॉम्युनल पोलराइजेशन हुआ है, उस तरह से ध्रुवीकरण साउथ इंडिया में नहीं हुआ है। इसका मतलब नहीं है कि नॉर्थ इंडिया इसी तरह चलेगा।
हम्म हम्म।
मैं समझता हूँ कि ये भी यहाँ पर सबका चैलेंज है, इसको कैसे दूर किया जाए। और ये बहुत दिन तक क्या जो हिंसा की राजनीति, हेट्रेड की राजनीति चल सकती है, वो भी हमें देखना पड़ेगा। पर केरल में ख़ास तौर से जो kerala मॉडल की आप बात कर रहे थे पहले, उसका खासियत ये रहा है कि ह्यूमन डेवलपमेंट पे जोर देना, education और हेल्थ वगैरह चीज़ों पर जोर देना, और उससे जो निकल के आती है समाज की वेल्थ जिसे कह सकते हैं, समाज की विकास, उससे करना, ये ख़ास तौर से केरल की एक पॉलिसी रही है।
हम्म हम्म हाँ हम्म। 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 हम्म
और दूसरे जगहों पे ये रही है कि उत्पादन कैसे करें, खनिज संपत्ति कैसे बाहर लाएं, पूंजीपतियों को ये सब दे के कैसे उसको क्या कहते हैं इंसेंटिव दे के अपने स्टेट पे लाए हैं, तो लाए, ये एक जो रही है, ये केरल और दूसरे gujarat मॉडल का फ़र्क है।
हम्म हम्म हम्म।
और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स को देखेंगे तो देखेंगे gujarat बहुत पीछे है और केरल हिंदुस्तान में सबसे आगे ही सिर्फ नहीं है, दुनिया में भी किसी भी देश देखे तो उसको मिडिल इनकम या हाई इनकम ग्रुप की जो हेल्थ इंडिकेटर्स है, education इंडिकेटर्स है, केरल का इंडिकेटर्स वहाँ पहुँचता है।
हम्म हम्म। हम्म।
इसीलिए दो में बहुत फ़र्क है।
अंतिम सवाल आपसे इसी बात पे कि gujarat मॉडल जो है, जिसके बारे में खूब चर्चा की जाती है, जो ग्रोथ तो दिखाता है लेकिन इकोनॉमिक डिस्पैरिटी भी बहुत है, केरल मॉडल के बारे में ह्यूमन डेवलपमेंट है, दोनों को कहा जाता है कि तटीय इलाके होने की वजह से इन्होंने डेवलपमेंट किया। आपकी राय में आपको क्या लगता है हिंदुस्तान जैसे परिदृश्य में कौन सा मॉडल आगे बढ़ सकता है?
मेरा तो विचार साफ है और मैं इसके बारे में लिखता ही हूँ, लिखता भी हूँ कि आ, आज के डेवलपमेंट अगर सिर्फ अपने खनिज संपदों के आधार पे, जिसको कहते हैं एक्सट्रैक्टिव कैपिटलिज्म के आधार पे करेंगे, तो इसका एक सीमा है।
हम्म। हम्म हम्म।
और वो भी देख रहे हैं कि वो सीमा सिर्फ हमारा एक देश या प्रदेश नहीं पर दुनिया के लिए भी बहुत भारी पड़ रहा है। तो इसीलिए इंसान के डेवलप करने के अलावा इंसानियत का पास, इंसानियत के पास कोई रास्ते है नहीं।
हम्म।
तो इसीलिए मैं तो समझता हूँ कि इंसान को कैसे डेवलप करें, ये हमारा मुख्य फोकस होना चाहिए। इसके आधार पे समाज कैसे डेवलप करेगा उसको हमें देखना पड़ेगा।
शुक्रिया प्रबीर। प्रबीर ने एक बहुत अच्छी बात कही कि ध्यान दीजिए कि इंसान का डेवलपमेंट कैसे होगा, और अगर आप देखेंगे तो भारत के बहुत दक्षिण के इलाके में यह डेवलपमेंट कांग्रेस और भाजपा से नहीं हो रहा है। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.